दिल्ली सरकार में काम करने वाले कर्मचारी मेरा परिवार है।
दिल्ली सरकार की तरफ से सरकारी कर्मचारियों को तोहफे देने का ऐलान हुआ है। दिल्ली के अस्सी हजार सरकारी कर्मचारियों को दिवाली से पहले बोनस दिया जाएगा। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने डिजिटली प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इसका ऐलान कर बताया कि कर्मचारियों को बोनस देने में छप्पन करोड़ रुपए तक का खर्च आएगा।
दिल्ली सरकार में काम करने वाले कर्मचारी मेरा परिवार है और आज उनके लिए मैं एक खुशखबरी। दिल्ली सरकार में काम करने वाले कर्मचारी मेरा परिवार हैं और आज उनके लिए मैं एक खुशखबरी लेके आया हूं। दिल्ली सरकार ने पिछले आठ साल में दिल्ली में शिक्षा, स्वास्थ्य, इंफ्रास्ट्रक्चर, पब्लिक सर्विसेज आदि के क्षेत्र में जितने काम किए हैं, जितने शानदार काम किए हैं, उसमें सबसे महत्वपूर्ण भूमिका हमारे दिल्ली सरकार के कर्मचारियों ने निभाई है। इन कर्मचारियों की कड़ी मेहनत और काम की बदौलत हम दिल्ली को दिल्ली के लोगों के सपनों का शहर बनाने में सफल हुए हैं।
अरविंद केजरीवाल ने कहा कि इससे हमारे कर्मचारियों के घरों में त्योहारों की खुशियां दुगनी हो जाएंगी।
दिल्ली सरकार में काम करने वाले कर्मचारी मेरा
एक सरकार के रूप में कर्मचारियों की जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए हमेशा प्रयास किया है हमने और आगे भी ये प्रयास जारी रहेगा।
लोगों के सपनों का शहर बनाने में सफल हुए। ये महीना त्योहारों का महीना है और इस त्योहारों के मौसम में हम अपने सभी ग्रुप बी नॉन गजेटेड और ग्रुप सी कर्मचारियों को सात सात हजार रुपए का बोनस दे रहे हैं। ये फैसला हमने दिल्ली सरकार की तरफ से लिया है। इस समय दिल्ली सरकार में लगभग अस्सी हजार ग्रुप बी नॉन गजेटेड और ग्रुप सी कर्मचारी हैं। ये बोनस देने के लिए छप्पन करोड़ रुपए का खर्चा आएगा। इससे हमारे कर्मचारियों के घरों में त्योहारों में खुशियां दुगनी हो जाएंगी।
अरविंद केजरीवाल ने आगे बताया कि दिल्ली सरकार ने बीते आठ साल में शिक्षा, स्वास्थ्य, इंफ्रास्ट्रक्चर, पब्लिक सर्विसेज के क्षेत्र में जितने भी शानदार काम किए हैं, उनमें सबसे महत्वपूर्ण भूमिका दिल्ली सरकार के कर्मचारियों ने निभाई है।
दिल्ली सरकार में काम करने वाले कर्मचारी मेरा परिवार लोगों के सपनों का शहर बनाने में
उनकी कड़ी मेहनत की बदौलत हम दिल्ली को दिल्ली के लोगों के सपनों का शहर बना पाए हैं।
ये महीना त्योहारों का महीना है और इस त्योहारों के मौसम में हम अपने।